Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो डिफरेंट बात करेंगे Pedagogy of Social Science यानी कि सामाजिक विज्ञान शिक्षण की ये क्लास है और तीन क्लासेस हो चुकी हैं, आज आपकी क्लास नंबर फोर है। ठीक है, अगर आपने उन तीन क्लासेस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां से देख लीजिएगा। बात करेंगे most important thirty objective type questions की, तीस मोस्ट इंपॉर्टेंट अति महत्वपूर्ण तीस बहुविकल्पी प्रश्न की बात करेंगे। और pedagogy of social science subject है आपका ये, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन है। अगर आप क्लास में लास्ट तक बने रहते हैं तो डेफिनेटली बहुत कुछ सीख करके जाएंगे। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, देखिएगा क्वेश्चन क्या कहता है। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में, कहा सामाजिक विज्ञान की कक्षा में निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण में शामिल होंगे, क्या शामिल होंगे? क्वेश्चन इसके ऑप्शन को रीड करिए। शिक्षार्थी की कठिनाई विशेष की पहचान करना, पढ़ने के लिए बहुत अधिक सामग्री उपलब्ध कराना, चर्चा के लिए अनेक अवसर उपलब्ध कराना, या फिर शिक्षा, शिक्षार्थियों की त्रुटियों में तुरंत सुधार करना। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में निदानात्मक और उपचारात्मक टीचिंग में क्या शामिल होंगे? देखिए, तो निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण में शामिल होने के लिए ऑप्शन नंबर ए के साथ में हम चले जाएंगे। सबसे पहले जो स्टूडेंट है, जो शिक्षार्थी है, हम उसकी कठिनाई की विशेष तरीके से पहचान करेंगे कि आखिर बच्चे को कठिनाई क्या है, प्रॉब्लम क्या है, समस्या क्या है। पहले हम उसकी जड़ तक जाएंगे, उसके बाद हम उसके आगे आगे जो भी होगा उसका उपचार करेंगे। ठीक है, कठिनाई विशेष की पहचान करना यह हमारी प्राथमिकता होगी। सेकंड क्वेश्चन कहता है, निम्न में से कौन सा सामाजिक विज्ञान की कक्षा में प्रगतिशील शिक्षा का आयाम है? कौन सा है? शिक्षार्थियों को अलग करना, या फिर प्रकार्यात्मक बुद्धि, परीक्षा में अंक लाने पर बल देना, बहुलता और विविधता के लिए सम्मान। चार ऑप्शन आपके सामने है। क्वेश्चन क्या कह रहा था कि कौन सा सामाजिक विज्ञान की कक्षा में प्रगतिशील शिक्षा का आयाम है? तो इसमें बहुलता और विविधता के लिए सम्मान, यानी कि चाहे कितनी भी डाइवर्सिटी हो, किसी भी आ, कित, आ, कितनी ही जाति के स्टूडेंट क्लास में हो, या जो है कि अलग-अलग धर्म जाति लिंग समूह से आते हो, जो भी हो, सबके लिए यानी कि हमें विविधता के लिए सम्मान की बात करनी है। क्या करना है? विविधता के लिए सम्मान की बात करनी है। सबके लिए एक सम्मान, एक समान भाव रखना है, सबको सम्मान देना है, सबका सम्मान करना है, ऊंच नीची का जाति का भेदभाव नहीं करेंगे। सामाजिक विज्ञान के शिक्षण में, है ना, Social Science की टीचिंग में प्रयोग की जाने वाली भाषा कैसी होनी चाहिए, किस भाषा का यूज करके आप बच्चों को पढ़ाएंगे, प्रमुख समूहों का प्रतिनिधित्व करती हुई ऐसी भाषा जो कुछ मेन ग्रुप्स का प्रतिनिधित्व करती हो, या फिर मुश्किल भाषा हो। अगर देखिए ऑप्शन ये है कि अगर आप कुछ मेन ग्रुप्स को चूज करके उनके अकॉर्डिंग काम करेंगे, उनके अकॉर्डिंग भाषा को चूज करेंगे, तब भी तो जो बाकी रह जाएंगे वो क्या करेंगे, कॉम्प्लिकेटेड रख देंगे, जटिल रख देंगे, तो इससे भी कुछ नहीं होने वाला। पक्षपातपूर्ण अगर करेंगे तो फिर तो सब जो है कि बेकारी हो जाएगा ना। हमें क्या करना है, हमें तटस्थ और संवन-, संवेदनशील भाषा का यूज करना है। किसका यूज करना है? तटस्थ और संवेदनशील भाषा का यूज करना है, प्रयोग में लाना है। सामाजिक, सामाजिक ज्ञान, सामाजिक ज्ञान शिक्षण कक्ष की सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता क्या है? सामाजिक ज्ञान शिक्षण कक्ष की जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यकता है वो क्या है? फर्नीचर है, प्रकाश है, वायु है या फिर सहायक सामग्री है? डियर फ्रेंड, सामाजिक ज्ञान शिक्षण कक्ष की जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण, सबसे अधिक इंपॉर्टेंट पूछ रहा है। देखिए फर्नीचर इंपॉर्टेंट होता है, माना कि इंपॉर्टेंट होता है, प्रकाश भी, लाइट भी इंपॉर्टेंट होती है, वायु भी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन जब सर्वाधिक लग जाता है तो फिर हमें आंसर कुछ ध्यान से करना होता है। तो यहाँ पे जो सहायक सामग्री है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाकी अदर चीजों से, है ना। फर्नीचर ना हो कोई बात नहीं है, सीखने वाले तो नीचे बैठ करके भी सीख लेते हैं, है ना। तो सहायक सामग्री is the most important option here. छठी कक्षा से लेकर के, कहां से? कक्षा छह से लेकर के, जस्ट मोमेंट प्लीज, छठी कक्षा से लेकर के आठवीं कक्षाओं में सामाजिक विज्ञान शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? जब आप कक्षा छह से लेकर के कक्षा आठ तक के बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो वहां पे Social Science टीचिंग का जो मुख्य मेन उद्देश्य है वो क्या है? समाज का विकास करना, बात सही है। हम चाहेंगे कि हमारे समाज का, हम ऐसी शिक्षा बच्चों को दें कि समाज का विकास हो सके, मानव का विकास हो सके, हमारे राष्ट्र का, पूरे देश का विकास हो सके। तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में चले जाएंगे। हम इन सबका विकास करना चाहेंगे। हमारा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होगा? समाज, मानव, राष्ट्र, सबका विकास करना। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्वेश्चन समझ में आ रहे हो तो भाई लाइक करके जाना। सामाजिक विज्ञान अध्यापक निर्माता है, किसका निर्माता है? व्यक्तियों का निर्माता है, सरकारों का निर्माता है, समाज का निर्माता है या फिर दर्शन का निर्माता है? तो सामाजिक विज्ञान का जो अध्यापक है वह समाज का निर्माता है। किसका? समाजों का, समाज का निर्माता है। किसका निर्माता है? समाज का। सामाजिक विज्ञान के अध्यापन में, किसमें? सामाजिक विज्ञान के टीचिंग में जो ग्लोब होता है उसका उपयोग आवश्यक है। किस लिए? दिन और रात का प्रत्यय समझाने के लिए, पृथ्वी का आकार बताने के लिए, स्थल जल का अनुपात बताने के लिए, फिर इन सभी में चार ऑप्शन आपके सही हैं। डियर फ्रेंड, यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वो सही है। सामाजिक विज्ञान के टीचिंग में जो ग्लोब होता है इसका यूज होता है कि ये दिन और रात का कॉन्सेप्ट हमको समझाता है। पृथ्वी का आकार भी हम इसी से बता सकते हैं, स्थल जल का अनुपात भी ग्लोब के माध्यम से हम बच्चों को समझा सकते हैं। ऑप्शन डी यहां पे आपका सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एट कहता है, सामाजिक विज्ञान को पढ़ाने में आने वाली कठिनाइयों में से प्रमुख कौन सी है? यानी कि ये जो चार ऑप्शन है आपके सामने से, इसमें सबसे अधिक जो कठिनाई है वो कौन सी है? बहुत जटिल होना, परिवर्तित होते रहना, अस्तित्वहीन होना या फिर स्थानिक होना। तो सामाजिक विज्ञान को टीच करते समय जो आने वाली कठिनाइयों में जो सबसे प्रमुख मानी जाती है वो है परिवर्तित होते रहना। कौन सी है? परिवर्तित होते रहना, यह सामाजिक विज्ञान को पढ़ाने में आने वाली प्रमुख कठिनाई है। तो आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको कहता है, सामाजिक अध्ययन के अध्यापक को विषय वस्तु के साथ साथ किसका ज्ञान होना चाहिए? टीचिंग मेथड्स का, टीचिंग टेक्निक्स का, या फिर <coughs> सॉरी शिक्षा के उद्देश्यों का, या इनमें से फिर कोई नहीं। डियर फ्रेंड, आपको बताते चलें, सामाजिक अध्ययन के अध्यापक को विषय वस्तु के साथ साथ शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं इनका भी ज्ञान होना बहुत आवश्यक होता है। इसलिए शिक्षा के उद्देश्यों का ज्ञान होना भी बहुत जरूरी है। आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है, सामाजिक विज्ञान के किस उपविषय में, क्या सामाजिक विज्ञान के किस उपविषय में स्रोत विधि का प्रयोग किया जाता है? अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास, राजनीति विज्ञान। चार ऑप्शन आपके सामने, राइट वन ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें से? इतिहास। बात किसकी हो रही है? उपविषय की। किसकी? उपविषय। कौन है उपविषय? इतिहास। सामाजिक विज्ञान के किस उपविषय में? तो सामाजिक विज्ञान के जो उपविषय इतिहास है इसमें स्रोत विधि का प्रयोग किया जाता है। किसका? स्रोत विधि का उपयोग किया जाता है। सामाजिक अध्ययन के शिक्षण में सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन कौन सा माना जाता है? व्याख्यान, श्रव्य दृश्य, कार्य निर्धारण या फिर वाद विवाद। ऑप्शन चार आपके सामने है। राइट वन ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? श्रव्य दृश्य, यानी कि ऐसी चीज जो हम सुन भी पा रहे हों और सामने उसको देख भी पा रहे हों, ठीक है, वह सामाजिक अध्ययन के विषय में सबसे महत्वपूर्ण सहायक साधन माना जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा विषय सामाजिक अध्ययन में सम्मिलित नहीं है? कहां की बात हो रही है? उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा विषय है जो सामाजिक अध्ययन में शामिल नहीं है? राजनीति शास्त्र, क्या यह उच्च लेवल पर शामिल नहीं है? दर्शन शास्त्र, इतिहास या फिर भूगोल। यहाँ पे जो दर्शन शास्त्र है यह उच्च लेवल पर शामिल नहीं है। बाकी जितने भी सब्जेक्ट हैं आपका, चाहे वो पॉलिटिकल हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, ये सारे ही उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक अध्ययन में सम्मिलित हैं, ठीक है, दर्शन शास्त्र नहीं है। सबसे अच्छी शिक्षक विधि वह होती है जिसमें बहुत सहायक सामग्री हो, बहुत क्रियाएं हों, बहुत प्रश्न हों, विद्यार्थी पर आधारित क्रिया अधिक हो, यानी कि स्टूडेंट पर जो बेस्ड ज्यादा से ज्यादा एक्टिविटीज हों।
यही ऑप्शन सही है। सबसे अच्छी शिक्षक विधि वही मानी जाती है जो विद्यार्थी पर आधारित क्रिया जिसमें अधिक होती हो, ऐसी विधि जिसमें स्टूडेंट पर अधिक से अधिक एक्टिविटी की जा सके, उस पर बेस्ड हो, स्टूडेंट पर बेस्ड हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कहता है, जब हम किसी भी समाज संबंधी विषय को विज्ञान के गुणों से समावेशित कर देते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? कला विज्ञान, समाज विज्ञान, शुद्ध विज्ञान, पारलौकिक विज्ञान। क्या कहते हैं उसको? उसको हम लोग समाज विज्ञान कहते हैं। जब हम किसी भी समाज संबंधी विषय को, किसको? समाज से संबंधित विषय को विज्ञान के गुणों से समावेशित कर देते हैं तो उसे फिर हम समाज विज्ञान कहते हैं। क्या कहते हैं? समाज विज्ञान कहते हैं। सामाजिक विषय में मानवीय संबंधों की विवेचना की जाती है, यह कथन किस, किस किसका है? ये बात किसने कही है कि सामाजिक विषय में मानवीय संबंधों की विवेचना की जाती है? तो ये बात कहने वाले आपके वेस्ले हैं। कौन है? Wesley. Option number A is the right one here. Next one question कहता है, सामाजिक विज्ञान की अवधारणा निम्न में से किस विषय से संबद्ध है? इतिहास और राजनीति शास्त्र से, अर्थशास्त्र दर्शन शास्त्र से, मन मानव एवं समाज विज्ञान से, या फिर उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे आपके सही हैं। तो भाई यही बात सही है, ऊपर के जितने भी ऑप्शन है वो सारे ही सही हैं आपके। सामाजिक विज्ञान की अवधारणा जो है वह इतिहास राजनीति से भी संबद्ध है, अर्थशास्त्र और दर्शन शास्त्र से भी संबद्ध है, मन मानव और समाज विज्ञान से भी संबद्ध है। ठीक है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में जाना चाहेंगे। नेक्स्ट वन क्वेश्चन कहता है, सामाजिक विज्ञान की विशेषता निम्न में से किससे स्पष्ट होती है? सामाजिक विज्ञान की विशेषता किससे, विशेषता की बात हो रही, किसकी विशेषता की? मानवीय संबंध एवं क्रियाकलापों का विज्ञान, व्यक्तिगत मन से लेकर राष्ट्रीय मानस की उन्नति, संबंध एवं उन्नति की सच्चाइयों का अध्ययन, या फिर उपरोक्त सभी। तो बात यहां भी सही है, उपरोक्त सभी इज द राइट आंसर. सामाजिक विज्ञान की विशेषता में देखिए मानवीय संबंध और क्रियाकलापों का विज्ञान, ये भी बात सही है, ये भी हमारी सामाजिक विज्ञान की विशेषता है। व्यक्तिगत मन से लेकर के राष्ट्रीय मानस की उन्नति, ये भी सामाजिक विज्ञान की विशेषता के अंतर्गत आता है। संबंध एवं उन्नति की सच्चाइयों का अध्ययन भी हमारा सामाजिक विज्ञान की विशेषता के अंतर्गत आता है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी के साथ में चले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, भारत में सामाजिक अध्ययन की शिक्षा का बीजारोपण निम्न में से किस प्रावधान में निहित है? बुनियादी शिक्षा उन्नीस सौ सैंतीस में, सामुदायिक विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ बावन में, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी या फिर राष्ट्रीय पाठ्यक्रम पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ दो हज़ार पाँच में। देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका जो ए है वो सही हो जाएगा। भारत में सामाजिक अध्ययन की शिक्षा का बीजारोपण किस प्रावधान में निहित है? बुनियादी शिक्षा उन्नीस सौ सैंतीस में, बुनियादी शिक्षा उन्नीस सौ सैंतीस में निहित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है, सामाजिक अध्ययन की मूल विषय वस्तु निम्न में से कौन सी है? मूल विषय वस्तु कौन सी है? विद्यार्थी के परिवेश, समाज एवं वातावरण का अध्ययन, सामाजिक विज्ञानों से प्रदत्त सामाजिक पर्यावरण का अध्ययन, स्वस्थ सामाजिक जीवन के व्यवहारों का अध्ययन, या फिर उपरोक्त सभी। राइट वन ऑप्शन यहाँ पे आपका उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, सामाजिक अध्ययन की मूल विषय वस्तु जो है वो कौन सी है? तो इसमें मूल विषय वस्तु में आपका विद्यार्थी के परिवेश भी आ जाता है, समाज भी इंक्लूड है और वातावरण का अध्ययन भी आता है। वहीं पर सामाजिक विज्ञानों से प्रदत्त सामाजिक पर्यावरण का अध्ययन भी हमारा सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत आ जाता है। स्वस्थ सामाजिक जीवन के व्यवहारों का अध्ययन भी हमारा सामाजिक विज्ञान सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत आ जाता है। इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी को चूज करेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही अच्छा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चन बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट है। और क्लासेस ऑब्जेक्टिव टाइप में ना होने का रीजन ये है कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है नहीं। ठीक है, मेरे पास जितना भी जो भी बुक्स हैं वो सारी एक एक सब्जेक्ट की चार चार बुक है मेरे पास, लेकिन उनमें सब में सब्जेक्टिव कंटेंट है, ऑब्जेक्टिव है नहीं। ठीक है, तो ये मैंने उन्हीं से निकाल करके और मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ और बड़ी मेहनत से आप तक पहुंचा रहा हूं, क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है ना। जितना भी कंटेंट है पेडागोजी का है तो बहुत सारा, हजारों क्वेश्चन है, लेकिन बीएड के अकॉर्डिंग नहीं मिल पा रहा है। तो कोई बात नहीं, मैं आपको कोशिश करके और आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पॉइंट टू पॉइंट आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। सामाजिक विज्ञान की विज्ञान के विद्यालयी संस्करण का नाम क्या है? विद्यालयी संस्करण का नाम क्या है? सामान्य ज्ञान है, सामान्य विज्ञान है, सामाजिक अध्ययन है, या फिर कला अध्ययन है? राइट वन ऑप्शन आपके यहाँ पे क्या सामाजिक अध्ययन हो जाएगा। सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के विद्यालय संस्करण का नाम सामाजिक अध्ययन है। क्या है? सामाजिक अध्ययन। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सामाजिक विज्ञान का सामाजिक ज्ञान मत कर देना, सामाजिक अध्ययन होगा। चलिए, बात यहां तक क्लियर हुई, आपको समझ भी आ रहा है। सामाजिक विज्ञान एवं सामाजिक अध्ययन विषय की प्रकृति निम्नलिखित में से है कैसी? अंतर्विषयक है, बहुविषयक है, औपचारिक अनौपचारिक है, या फिर ये सभी तरीके से इसमें बात सही है, उपरोक्त सभी यहाँ पे सही हो जाएगा। यही ऑप्शन यहाँ पे ज्यादा बेहतर है। सामाजिक विज्ञान और सामाजिक अध्ययन विषय की जो प्रकृति है वो उसमें से अंतर्विषयक भी है, बहुविषय के अंतर्गत भी आती है, औपचारिक अनौपचारिक में भी आती है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आपका सही और सटीक हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन, सामाजिक अध्ययन विषय का शुभारंभ कब हुआ था? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। सामाजिक अध्ययन विषय का शुभारंभ कब हुआ था डियर फ्रेंड? बताते चलें आपको, अठारह सौ बानवे में हुआ था। कब हुआ था? अठारह सौ बानवे में हुआ था। ठीक है, तुरंत रट्टा मार लो। सामाजिक अध्ययन विषय का शुभारंभ कहाँ हुआ था भैया? बहुत ही उन अठारह सौ बानवे में हुआ था, लेकिन हुआ कहाँ था? ये आपका हुआ था USA, United States of America, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में। कहां हुआ था? अमेरिका में। यूएसए में भी आपका लिख करके आ सकता है ऑप्शन में, ठीक है, या फिर संयुक्त राज्य अमेरिका लिख करके भी आ सकता है, खाली अमेरिका भी आ सकता है। तो आप ध्यान रखेंगे, अमेरिका को टिक करके टिक करके आएंगे। अठारह सौ बानबे अमेरिका, अठारह सौ बानबे अमेरिका, ध्यान रखना। सामाजिक, सामाजिक अध्ययन मानवीय संबंधों का अध्ययन है, बहुत छोटी बहुत इंपॉर्टेंट लाइन। सामाजिक अध्ययन मानवीय संबंधों का अध्ययन है, ये बात कहने वाले आपके जारोलिमिक हैं। कौन हैं? जारोलिमिक हैं। एमपी मोफात नहीं है, ईबी वेस्ले नहीं है, जेएफ फॉरेस्टर नहीं है, जारोलिमिक हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही और सटीक है। सामाजिक विज्ञान को पढ़ाने का सबसे प्राचीन तरीका कौन सा है? समस्या समाधान विधि, अवलोकन विधि है, व्याख्यान विधि है, या फिर पॉलिटिकल विधि है? कौन सी विधि है यहाँ पे आपकी? कौन है? अवलोकन विधि है। सामाजिक विज्ञान को पढ़ाने का सबसे प्राचीन तरीका क्या पूछ रहा है भैया? प्राचीन तरीका कौन सा है? अवलोकन विधि। प्राचीन तरीका कौन सा है? अवलोकन विधि है। सामाजिक विज्ञान और सामाजिक अध्ययन के बीच परस्पर संबंध किस विचार से स्पष्ट है? दोनों के विषय वस्तु एवं वर्ग संबंध समान है, इसलिए दोनों में मानवीय संबंधों की शिक्षा दी जाती है, बात तो ये भी सही है, है ना। देखिए दोनों के विषय वस्तु और वर्ग समान है, ये भी बात सही है, ठीक है। किस विचार से स्पष्ट है ये पूछ रहा है, तो ये भी यहाँ पे ऑप्शन सही है, इससे भी स्पष्ट है। दोनों में मानवीय संबंधों की शिक्षा दी जाती है, बात ये भी सही है, चाहे हमारा सामाजिक विज्ञान हो सामाजिक अध्ययन हो, दोनों के अंतर्गत मानवीय संबंधों की शिक्षा दी जाती है। दोनों व्यवहारिक हैं, क्रियाकलाप पर आधारित हैं, ये भी बात सही है। तो जब तीनों ही बातें सही हैं तो भाई हम इसको टिक कर देंगे, उपरोक्त सभी जो है ऊपर लिखे गए सारे ऑप्शन यहाँ पे सही हैं। क्रियाकलाप आधारित यानी कि एक्टिविटी पर बेस्ड प्रश्न जो होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस जो एक्टिविटी पर आधारित हों, सामाजिक विज्ञान के पाठ को क्या कर देते हैं, वो आनंदमयी बना देते हैं या फिर विवादास्पद बना देते हैं, लंबा बना देते हैं, विस्तृत बना देते हैं, क्या कर देते हैं? तो भैया आपको बताते चलें, आनंदमयी बना देते हैं। ऐसे क्वेश्चंस जो एक्टिविटी पर आधारित होते हैं थोड़ा आनंदमयी बना देते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? समस्यात्मक विद्यार्थियों की पहचान करना, ऐसी मतलब ऐसे स्टूडेंट जो प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं, समस्याएं हैं, ऐसे विद्यार्थियों की पहचान करना, या फिर टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में सुधार लाना, बच्चों को श्रेणियों में डिवाइड कर देना, प्रतियोगिता को प्रोत्साहन करना। तो मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है आपको पता है? जो हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसमें सुधार कर देना, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सुधार कर देना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। रचनात्मक मूल्यांकन कब किया जाता है? सत्र के अंत में, जब पूरे साल की पढ़ाई होती है, सत्र अंत होता है तब किया जाता है, हर एक यूनिट के एंड में किया जाता है, नई इकाई को पढ़ाने से पहले किया जाता है या शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान किया जाता है। तो यहाँ पे जो रचनात्मक मूल्यांकन है वह आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के ड्यूरिंग किया जाता है, ड्यूरिंग टीचिंग लर्निंग प्रोसेस, ठीक है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान रचनात्मक मूल्यांकन किया जाता है। और जो पेड पीडीएफ है उसमें आपको सिर्फ दो सब्जेक्ट की पीडीएफ प्रोवाइड करा रहे हैं, ईवीएस और टेक्नोलॉजी, ठीक है, जिसकी फीस हंड्रेड रुपीज है। आप चाहें तो दोनों सब्जेक्ट की पीडीएफ ले सकते हैं, पेडागोजी सब्जेक्ट की पीडीएफ हम प्रोवाइड नहीं करा रहे हैं। तो और क्लास कैसे रही आज की कमेंट जरूर कीजिएगा। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में उपयोग होने वाली विधि जिसमें शिक्षार्थियों को एक दूसरे के प्रति लगाव का मूल्यांकन करने के लिए कहते हैं, क्या है वो? स्वाकलन है, समाजमितीय तकनीकी है, केस अध्ययन है या मनोमितीय तकनीकी है, कौन सी है? तो यहाँ पे आपका ये आपका कहलाएगा राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा इसमें, समाजमितीय तकनीकी। क्या कहलाएगा? समाजमितीय तकनीकी कहलाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने थर्टी वन क्वेश्चन थे, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। निम्न में से कौन सा सृजनात्मक चिंतन का अनिवार्य गुण है? अभिसारी, उत्पादक, मनन या फिर निगमन। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका? उत्पादक हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट ऑप्शन यहाँ पे है। और दूसरा चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइएगा, एक लाइक एक कमेंट। थैंक यू, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।